इसकी रफ्तार और इसका वार अच्छूक है इसलिए ये भारती सीना के तरकश का सबसे खतरनाक हत्यार है नाम है सुपरसॉनिक क्रूज मिसाइल ब्रम्होस जो पहले ही कई परिक्षणों में अपनी ताकत का लोहा मनवा चुकी है और अब इसकी रेंज को बढ़ा कर इसे और भी ज़्यादा खतरनाक बना दिया गया है ब्रम्होस के लैंड अटेक वर्जन के सफल परिक्षण का ये वीडियो इसका सबसे बड़ा प्रमाण है महस 14 सेकिंड के इस वीडियो में सुपरसॉनिक रफ्तार से ब्रम्होस का ये नया वर्जन अपने लक्ष की ओर बढ़ती दिखी और 14 सेकिंड में ही इसने सफलता पूर्वक टार्गिट को भी तबाह कर दिया इस टेस्ट की सफलता की जानकारे खुद इंडियन एरफोर्स की ओर से तोशल मीडिया पर तस्वीरें और वीडियो शेयर करते फे दी गई साथ अपने संदेश में एरफोर्स ने बताया कि वायुसेना ने हाल ही में पूर्वी समुद्री तट ग्वीप समूख के पास ब्रमोस मिसाइल की सतह से सतह तक मार करने वाली वर्जिन का सफल परेक्शन किया मिसाइल फायर सफल रहा और इसने अपने सभी लक्ष हासल कर लिए ब्रमोस मिसाइल की मारक्शमता को लेकर भारते वायुसेना को एक बड़ी सफलता मिली है भार्तेवाई सेनन ने सर्फिस से सर्फिस मार करने वाली बर्मोज मिसायल के वर्जन का सफल परिक्षन किया और ये परिक्षन सभी मानकों पर खरा उतरा है तार्गिट को पिन पॉइंट करके धुस्त किया गया इस मिसायल की रेंज 300 से 800 किलोमेटर तक की दूरी के बीच है जिसे धीरे धीरे बढ़ाया जा रहा है ये टेस्ट भी इसी मकसद से किया गया था बताय जा रहा है कि सफल टेस्ट के साथ ही जमीन से जमीन पर मार करने वाले इस मिसाल की रेंज को बढ़ाकर अब 450 किलो मिटर से जादा कर दिया गया है जिसके बाद इसके जद में चीन और पाकिस्तान का पूरा क्षेत राच चुका है भारते वाई सेना को लंबे समय से इस तरह के परिक्षन की जरुरत ही जिससे वो नस्वर जमीन बलके समंदर किसी भी मोर्चे पर दुश्मन के किसी भी ठेकाने को किसी भी निशाने को निस्तिनाबूद कर सके ये परिक्षन जब किया गया तो वो मौजुदा और जो तैय पर मानक थे उस पर पूरी धर से खरा उतरा है इस वक्त देश और दुनिया में जिस तरह की हालात है भारते वाई सेना और तीनों सेना है चाहे अलग-अलग मोर्चे पर खासतोर से ब्रह्मोज मिसाइल अव तीनों सेना में सेना में शामिल हो चुकी है ऐसे में ब्रह्मोज मिसाइल की ये नई बारक्षमता भारते वाई सेने की ताकत को और बढ़ाएगी उपर से इसकी रफतार इसे सबसे ज़्यादा अगहा तक बनाती है क्योंकि ये 4,300 किलोमेटर प्रतिघंटा के रफतार से हमला करती है यानि इसके छूटने के बाद दुश्मन को बचने का या फिर हमला करने का मौका नहीं मिलता इतना ही नहीं दुश्मन के राडार को चक्मा देने में माहिर 3,000 किलोग्राम वजनी इस मिसाइल में 200 किलोग्राम के परमाणो हत्यार लगा सकते हैं बड़ी बात ये भी है किसे पंडुब्यों, जंगी जहाजों, फाइटर प्लेन और जमीन से दागा जा सकता है इसकी इतनी खोबियों की वज़ा से ही ब्रम्होस क्रूज मिसाइल को हिंदुस्तानी सेना का ब्रमहस्र कहा जाता है जिसे रूस के सहयोग से देश में ही बनाया गया है बीदे कुछ सालों में ब्रम्होस की कई परेक्षन हो चुके हैं जिनमें ये मिसायल सभी पैमानों पर खरी उत्री है और इस बार भी ऐसा ही हुआ है इसके साथ भारतिय सेना के नाम एक और उपलब भी चुड़ गई है